और हमने उडिशा को केंदर से मिलने वाले बजेट को तीन गुना किया था। हमने उडिशा के लिए नई-नई योजनाय बन चलाई। यहां वर्ग हर समाज की समान भाव से सेवा की। और इसलिए उडिशा के जनता बीजेपी के नीतियों को और कायरशली को भली भाती जान पाई उनका एक विश्वात प्यादा हुआ। और दिल खोल कर हमें आशिरबाद दिया। मैं तो इंटियर में जाता था। कभी मैं संकोज करता था करें मेरे हिंदी भाशा में मैं बात कैसे पहुचाऊंगा। लेकिन मैं देख रहा था कि भाशा भी कभी रुकावट नहीं वनी। भाव इतने मजबूत थे जो भाशा से भी उपर सवार हो जाते था। साथियों मुझे पहले CM के रुप में गुजरात की सेवा करने का मोका मिला। फिर PM के रुप में देश की जनता का सेवा करने का मोका मिला। और आप सबने देश हवासियों ने तीसरी बार एक सरकार बनाई। मैं दुनिया में जहां भी जाता हूँ सारा दुनिया के लोगों को रखता है भाई क्या बात है। हिंदुस्तान के लोग 140 करोर का देश इतना बड़ा देश। और लगातार एक सरकार को बार बार चुनता जा रहा है। हम 14 में आए 19 माए उससे दुनिया में जितना प्रभाव था चोबिस में उससे अनेग गुना जादा हो गया है। और साथियों जब मैं C.A.M. P.M. के रुप में काम करता रहा। मैंने राजनीती के अलग रग रंग देखे हैं। मैंने उसके तरीके भी देखे हैं। और मैं मानता हूँ कि राजनीती में नीक्ती गत विरोत ये बहुत स्वाभाविक है। ये लोकतंत्र का स्वाभाव है। किसी भी निर्ने को लेकर अलग-अलग मत हो सकते हैं। राजनीतिक दल अपने हर तरह के विचार जनता के बीज ले जाते हैं। और पुरा अवसर होता है जनता को प्रसिक्षित करने का, हर राजनीतिक दल को, राजनीतिक विचार को हक होता है। और ये अधिकार का भरपूर उप्योग कर भी सकते हैं राज निक्तिक दल अपनी बात जनता के बीच पहुँचाने के लिए जनता को जागरुक करने के लिए आंदोलन भी करते रहते हैं लोकतंत्र की संविधान की मरियादाओं में रह करके अपने विचार को प्रगट भी करते हैं और अंदोलन पहले भी होते थे अंदोलन आज भी होते हैं लेकिन पिछले कुछ समय से एक बहुत बड़ा बड़लाव आप सभी मैसूस कर रहे होगे भारत की समिधान की भावनाओं के उसे कुचल दिया जाता है लोग तंत्र की सारी मान मरियादाओं को अस्विकार किया जाता है जो लोग सत्ता को अपना जन्मसिद्ध अधिकार समझते हैं उनके पास केंद्र की सत्ता पिछले एक दसक से वो खोच चुके हैं अब पहले दिन से देश की जन्ता किसी और को आशिरवाद दे इसका गुस्सा जन्ता के उपर भी है इस दिती ने उनके अंदर इतना गुस्सा बढ़ दिया है कि वो देश के खिलाब साजिस करने में जूटे हैं ये लोग अपना गुस्सा जन्ता पर ही निकालने लगे हैं देश को गलत दिसा में ले जाने के लिए उन्होंने लोगों को गुम्रा करना शुरू कर दिया उनकी जूट और अफ़ा के दुकान अब उन्होंने इस अभियान को और तेज कर दिया ऐसे मैं जागरत नागरिकों को भाजबा के कायर करता हूं के लिए जो देश को प्यार करते हैं उनके लिए जो सम्मिदान का सम्मान करते हैं उनके लिए जो लोग तंतर को जीते हैं उनके लिए ऐसे लोगों की हरकतें उनके इरादें उनके कारणा में बहुत बड़ी चुनोती बनते जा रहे हैं और इसलिए मैं सभी देश स्वास्यों से कहना चाहूंगा लोग तंतर के प्रती समर्पित हर कारकरता को कहना चाहूंगा हमें हर पल सतर्क रहना है और लोगों को जागरू करते रहना है हमें हर जूट को बेनकाब करना है सत्ता के ये भूखे लोग जनता से सरफ जूट बोलते आए हैं जब इनका एक जूट लोगों पर काम नहीं करता तो उससे बड़ा दूसरा जूट गड़ते हैं ये अपने कारकरताओं को भी जूटा दिलासा देने के लिए यही कर रहे हैं मैं तो आप भी तो देखते होंगे ना 2019 में जो चोकिदार उनके लिए चोर था 2024 में आते आते वो इमानदार हो गया और ये गमार भी चोकिदार को चोर तो गाली नहीं पड़ी इनका मकसद सिर्फ यही है कि किसी तरह देख की जंता को गुम्रा करके सत्तापरूं का गपजा हो जादी आपणों को आमों वीडियो टी भल लगिला तेवे आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करेबा कुछ जो मैं भी बोलों तो नहीं